आच्छा लेक्चर मदे आपन बगणा रहोत एक्स्प्रेशन फॉर टॉर्क इन टर्म्स ओप मुमेंट ओपीनार रिया त्याद आपन बगया कि टॉर्क मनझे क्या तर आपन लास्ट लेक्चर मदे बगईतले कि लिनियर मोशन मदे जो एक्ट होतो तो मनझे गुट लावला आणि रोटेशनल मोशन मदे जो टैंजेंचियल फोर्स एक्ट होतो तो तेलास आपन काया मनतो टॉर्क मजे शर्कुलर मोशन मदे जो लावला तो तेलास आपन काया मनतो टॉर्क By definition दर बागे गलतर काया है? The movement of tangential force acting on rotating body about axis of rotation is called as torque. The torque चाएकवेशन कसलित अपन, torque is equal to F cross R एके तुमारा मैं ते torque is vector quantity ते आम आपन थी vector rotation ने लिए याराज कायमन तो पन hedge torque आपन साइन दा कोने ला कायमन तो पन tau पिटी जे vector quantity यह इस गिवन बाई पॉइंट बाई यह इस गिवन बाई tau is equal to I alpha मझे तुर तुमी लग छाटी हो शकता है की linear motion मद यापन कायमन तो की force is equal to mass into acceleration मझे तो linear acceleration replaced with angular acceleration and movement of inertia is replaced with mass and tau for circular motion means tau is nothing but force ok and force for linear motion then yasa unit of torque is Nm यहता जी सिस्टिम मते तो यूनीट का है तर नुटन मीटर और CGS सिस्टिम मते तो यूनीट का है तर दाइन दाइन सेंटिमेटर एक तर अपले CGS मते अपले हैं यह दाइन सेंटिमेंशन्स का है तर इतर रिदे तर इतर नुटन एंडपले पर यह की तो यह तो यह दो की तो डेफिनिशन बागा मुमेंट ओ टैंजिन शेल फोस एक टिंग ओन रोटेटिंग बोडी अबाउट एक्सिस ओ प्रोटेशन is called as tor क्यों तुम्या साही लग्षाटी होशकता है तवागा अपला linear velocity और angular velocity जो रिलेशन मायते है V is equal to omega into r क्यों अता अब गितला आपन कहे tau is equal to f into r tau is equal to f into r then acceleration is equal to linear acceleration is equal to angular acceleration alpha into r अता ह्या ती नी गोश्टी मादे एक अज गोश्टो कॉम्बने ती मनजे काए कि यह रिडियस है जे r ती काई होते है चेंज होते है मनजे r काई त different r यह चाओ उरूं तुमी है अपलीक यह लग्षाटी होशकता अता जसा तुमाले एक्स्प्रेशन वी चार्ला जाऊशकता तसाच नंबर और पार्टिकल्स असने रहेचो वरुबर मापन कैल्कुरेशन चाहिए कि एलिए तकी काई पार्टिकल्स इता कंसीडर के लिए अपन मजी यह महान पासों कंसीडर ते यह नंबर पार्टिकल्स याचाओ उन या आ चाहां थेका होतो यह center O और यह center axis of rotation पास यह distance R1 R2 आर्थी मज़ी पाँ देनोट के लिए with the body rotate with constant angular acceleration और यह तुमचा axis of rotation अन यह इतर लास्ट डियाग्रेम में देए आपन का एकल लागी त आपन गाले वेलो सी टीड वाइए इतर दाख लेली लिनियर मोशन है त्या मोला आपनी था फोस दिनोट के ला आपनी था करा आप लेला क्यालक्यूडेशन मदे इजी बड़ा होन बगाई तक है Consider a rigid body consists of n number of particles Consider a body consists of n number of particles of mass m1, m2 and up to mn यह बगाई तक मास तक राखोल है ओके This particle situated at distance from the axis of rotation Let r1, r2, r3 and rn the distance between the axis of rotation Each particle move with constant angular acceleration alpha मजे लास्टाइम अपना omega दाखोल हो अगे अगे दाखोल है तक है दाखोल है angular acceleration Let the force f1, f2, f3 and fn acting on the particle Whose mass भजी तक है प्रत्यक मास थाखोल हो, फोर्स उपनदाखोल हो ले ओके that the actual Martin आप्र यालल रिलेशन एक महें तेका है force is equal to mass into acceleration मापनित अखेकर नारं कि प्रतेक particle वर्थी किती force act होतो है ते आपन काडायाई से first particle वर्थी किती है नार पगायाई तो force is equal to mass into acceleration तो मालम है तो first particle साटी काहे ना f1, m1, e1 similarly for other particle काहे ना F2 M2 and A2, okay then F3 is equal to F2 Fn एला कैतरा आपनी equation 1 होन है मझे का आप लेला प्रत्यक पारिटी के उड़ती force act जायला पनी तका आड़ूंगे इतला equation ता linear acceleration on first particle हे relation अपलेला महते का ये linear acceleration is equal to R into angular acceleration हे relation first particle साथी similarly for order साथी का येन A2 is equal to R2 alpha अता angular acceleration अपलेके constant है ता मोँ प्रत्यक पारिटी आपन देख लेहता है अता आपन काई कराचे हीजी मियालेली अपनी A ची वेन लोए ते आपन इता या force चे एक्वेशन मदे पूट कराचे अता पहले equation का है F1 is equal to M1 A1 अता A1 ची किम्मद इता टाका मजे काई में यांद तुम्हाल M1 A1 ची किम्मद का है R1 alpha similarly for other F2 is equal to M2 R2 alpha मजी है वेनली इता पूट करके अपन H1 ची काने F3 is equal to M3 R3 alpha dot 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 F1 is equal to M1 R1 alpha अता आपन गया करना या प्लेले चमा देखाए कि rotating body होती torque किती act होता है काड़ा जाए अता आपन गया करना कि first particle होती किती torque act होता है वजी प्रत्यक particle होती first is काड़े आपन अके torque acting on first particle तो माला equation में थे का tau bar is equal to F bar into R bar ओके हे equation तो माला में थे अता according to according to अता characteristic of vector product माला में थे का A cross B is equal to AB sin theta तो जी तापन आपले करे चाहता मंजे का सहे नापले equation tau is equal to top R sin theta okay then अता बगा from diagram होगे आपन अता diagram मादे बगा हिता between the mass and force हे चाहमा देखा है angle कीते सा create चाहला है 90 चाहला है theta ची किम्मत कीते चाहला है 90 and sin 90 is equal to 1 okay मजे अपले लगा है equation में आलो tau is equal to F dot R मजे यह काहता for first particle अता अधर चाहमी के काड़तने similarly मुन में इता हे चाहमादे बगाता first particle साटी में आलो torque acting on first particle अता हे चाहमादे तुम्माला force equation में इता अधर आपन हे इता पूट कराच मैंजे कहसे चाहला tau 1 is equal to M1 R1 M1 R1 M1 R1 alpha and R1 tau 1 is equal to M1 R1 alpha अता हे चाहला first particle साटी similarly other particle साटी आपन हे डायरिक्टस गिविया अता हे चाहमादे चाहला आपन प्रतेक पार्टीकल साटी किती torque acting act होना ते आपन काड़ा अता हे चाहला total torque acting on rotating body total torque acting on body मत एक समीनार अपलेला is equal to tau 1 plus tau 2 plus tau 3 फोर ये फोर ये नमबॉरा पार्टीकल साटीया अपन कंसीडर रहके अता फक्त जाए यह value में अलाथ अपलेठा होचा अता हे चाहमादे constant काहँ दिसते है तो मालतरा alpha alpha अपन constant भार काड़ूंगी हे चाहमादू अधा ही टर्म टोटल अधा ही मंज़ तुमाला महिता है कि तर काय है कि यह चीज़र सम के लिए तर आपन आपने चीद की मत काय में रिला स्टाप अब हो गिटलो था कि आई मझे मुमेंट अपिनर स्या है चस मझे गए मास इंटू डिस्टंस फ्रां अक्से ऑप रोटेशन यह तेज का सली लिए लिला अपने i is equal to summation over mi ri square ओके यह मंज़ेस काया अपन ही term है term रिप्लेस्मेंट ला है लितो आपन बोरोबर मंज़े काया अपलेला में यालो equation tau is equal to i into ही आल पर है लिला अपलेला मंज़े अपलेला अपन ही प्रूफ के लिता कै expression for torque in terms of moment of inertia okay then yeah